नमस्कार, स्वागत एवं अभिनंदन पुनः मेरे चैनल अक्षय ज्ञान पे। अब मैं आपके समक्ष चित्रपाठ प्रथमा पाठ, ये हमारी संस्कृत सुधा कक्षा चार की पुस्तक है, उसका अभ्यास एवं प्रश्नोत्तर को लेकर उपस्थित हुई हूँ। देखिए, ये बहुत सारे चित्र हैं, हम इन चित्रों को पहले ध्यान से देखते हैं। देखिए, पूरे पाठ में इस तरह के बहुत सारे अच्छे अच्छे चित्र दिए हैं। देखिए, इस चित्र के नीचे एक नोट भी है, शिक्षण संकेत। शिक्षण संकेतः शिक्षिका चित्राणि दृष्ट्वा छात्रैः सह वार्तालापं कुर्यात्। चित्र शिक्षक इन चित्रों को देखकर छात्रों के साथ इसमें वार्तालाप करे। जैसे यतः एषः का, एषः शुकः, एतौ कौ, ये दो मतलब कौन है, एतौ वृषभौ, ये दो बैल हैं, एते के, एते मत्स्यः। ठीक है, तो हम इस तरह से ये हम इसमें से देखेंगे। देखिए, ये जब हम चित्र दिखाएंगे तो बच्चे बता देंगे कि ये आम है, आम को मैंगो कहते हैं, आम्राणी संस्कृत में कहते हैं। तो अगर हम इसे प्रश्न पूछेंगे कि एते के, तो एते आम्राणी। अभी क्या है, तोता, एषः का, एषः शुका। ठीक है, इस तरह से सूर्य, सूर्य के लिए पूछेंगे एषः का, एषः का, एतौ, पता बोला था ना, एतौ कौ, ये दो क्या है, वृषभौ, एतौ वृषभौ, एषः का कृषकः। ठीक है, इस तरह से एते के, एते गृहे। अब इस तरह से ये क्या बालिका, ये बहुत सारी बालिका है, लड़कियां हैं, और ये कलिका, कली है, कमलानी फूल। अब कमलानी है तो एते के, एते के, एते कमलानी। वर्तकः, ये क्या है, बतख है, तो एषः का, ये मछलियां हैं, एते के, तो एते मत्स्यः। तो इस तरह से चटकः, अब बहुत सारी है ना, तो इसमें पूछेंगे एते के, तो एते चटकः। वृक्षः, एषः कः, एषः वृक्षः, यानी ये वृक्ष है। अब इसके बाद दूसरे पृष्ठ पे हम आएंगे, तो इस पृष्ठ पे हम देख रहे हैं कि ये अब इसमें भी एक नीचे नोट है कि स्त्रीलिंग एषा, उसमें एषा था, इसमें एषा का, एषा शिक्षिका, एते के एते के, एते कलिके और एतः का, एतः चटका। देखिए ये स्त्रीलिंग में देखेंगे एषा, ये क्या है? एक वचन के लिए है। एते, एषा एक वचन, ये प्रथम पुरुष के लिए, एते ये द्विवचन के लिए है, प्रथम द्विवचन के लिए है ये प्रथम पुरुष में। एतः का, एतः चटका ये बहुवचन के लिए। अब नपुंसकलिंग में आएगा तो एतत् आएगा, एतत् किम, एतत् कार्यानम। एते, देखिए इसमें जितने भी नपुंसकलिंग हुआ उसमें इस तरह से उपयोग में लाएंगे। तो हम देखते हैं ये शाकापाणः, ये लिखा है शाकापाणः, तो ये आपका क्या है? नपुंसकलिंग, तो एतत् कार्यानम। इसमें आप पूछेंगे एतत् किम, इसमें आप लिखेंगे एतत् किम, क्योंकि ये नपुंसकलिंग है। यात्रिणः, तो ये यात्रिणः है, बहुवचन है, तो इसमें आएगा एतः का, ठीक है। अब है गृजनानानी, यानी ये क्या है? बहुत सारी गाजर है। पटोलः, कुष्मांडः, आलूकानी, मूलकानी, तो ये मूली है, आलू है, कद्दू है। तो इस तरह से हम बच्चों को प्रश्न करेंगे। शिक्षिका बच्चों के साथ वार्तालाप करते हुए कई प्रश्नों को बनाएगी। अब बालिका, ये बालिका है, नलकूपः, नला, जैसे एषा, ये इसमें क्या आएगा? नलकूपः में आएगा एतत् किम, इसमें आएगा नलकूपः में एतत्, क्योंकि ये नपुंसकलिंग है, ठीक है। अब बालकः, बालक है, श्यामपटः, तो एतत् किम श्यामपटः। इस तरह से प्रश्नों को सेव फलानी, आपणी का ये दुकान हो गई इसकी, कदली फलानी, ये केले हैं। तो ये इतने सारे इसमें सबके प्रश्नों को हम लोग देखेंगे और करेंगे। अब इसके बाद हम लोग ये बहुत सारे प्रश्न बन जाएंगे। इसके बाद हम इसकी वो देख लेते हैं। अभ्यास, अभ्यास में बहुवचन वर्तते, देखिए परिवर्तित करना है। वृषभः, ये वृषभः है, इसको मैं और स्पष्ट लिख देती हूँ, थोड़ा सा गलत हो गया था। ये ऐसे और भा में बड़े आकर डंडा और विसर्ग है। वृषभा, पटोलः, ये वृक्षः और कृषका कृषकः, वनम का वनानानी, ठीक है, कार्यानानी, पुस्तकानी, मूलकानी, ठीक है, ये इस तरह से है। देखिए ऊपर एक इन्होंने एग्जाम्पल उदाहरण दे रखा है, तो फलम फलानी, मूलकम मूलकानी, पुस्तकम पुस्तकानी, कार्यानम कार्यानामी, वनम वनानी।
अब देखिए चटका का चटका सिर्फ़ क्या किया है इसमें विसर्ग लगे हम बच्चों को एक ट्रिक भी बताएँगे कि कैसे उनको अगर आना है तो कैसे कर लेना है। अब इसमें क्या है, शिक्षिका सिर्फ़ विसर्ग को चेंज हो, लिखने के समय बोलने में ये शिक्षिका ये शिक्षिका, हा जैसी होता है, बालिका, कलिका, लेखिका। तो ये हो गया, इसके पश्चात हम नीचे देखेंगे। अब इसमें पूछ रहा है चित्र दृष्टवा उचित पदम लिखत। तो ये था जैसे बालिका हसती तो यहाँ बालिका किरणती, क्योंकि बहुत सारी बालिका है ना तो बालिका किरणती, कमलम विकसती। मत्स्य, ये ऊपर ये वाला मत्स्य जो है ऊपर वाला सही है, ये नीचे गलत लिखा, मत्स्य तरती। अच्छा नहीं सॉरी, मत्स्य तरती, ठीक है। इसके बाद हम देखेंगे उदाहरण अनुसार पदानी लिखना है तो हमें ये जो बहुत सारे इसमें दिए रखे हैं, गृहम, मत्स्य, पत्रम, आपणिका, बालका, फलम और छात्रः, वृक्षः, तो ये इसमें जो स्त्रीलिंग में आएगा छात्र। अब ये जो नपुंसकलिंग में पत्रम, आपणिका, फलम, वृक्षम, गृहम, इसमें आ जाए स्त्रीलिंग में शिक्षिका और मत्स्य, ठीक है। ये आएगा मत्स्य में विसर्ग आएँगी, ठीक है, ये हो गया। इसके बाद हम देखेंगे इसमें माँ योजिता, माँ को जोड़ करके शब्द निर्माण करना है। तो गृह का गृहम, गृह का गृहम, शाक का शाकम, हल का हलम, फल का फलम, वस्यान का वस्यानम। तत्पश्चात वाक्य से कर्ता पद रेखांकित। तो इसमें कृषकः में ये कृषका है, तो इसी तरह से हमें कर्ता, कर्ता जो सब्जेक्ट होता है, बालकः, बालिकः, पत्राणि, यात्रणः, मत्स्यः, कमलानी, ठीक है। अतः इसके बाद हम देखेंगे प्रश्न निर्माण करना है। एषा सूर्यः, एषा का, तो इसमें आएगा एतानी पत्राणि, तो एतः का, एतानी का, इसमें ये इस तरह से लिखेंगे, ये वाला जो है एतानी का। एते मत्स्य, एते कह। अब बच्चों को प्रश्न में आ, मतलब कंफ्यूजिंग ना हो, हम लिखने में हम स्वयं गलत कर देते हैं, कभी बात नहीं। इसमें सिर्फ एतानी सेम वही लिखना है और कहा, बस एते में एते वही लिख दिया, कहा, फिर एते गृह, एते कहा। अब एषा शिक्षिका, तो एषा का, इसमें का आएगा, कोई विसर्ग नहीं आएगी क्योंकि स्त्रीलिंग में है ये। अब हम इसके बाद देखेंगे कि उचित पदानी योजयत। अब देखिए, पत्राणि को पतंती है, बालिका क्रीडन्ती है, चटकः कूजन्ती है, बालकः गच्छन्ति है, कृषकः कर्षति है। तो ये हमने इस तरह से इसको मिला दिया है। अब आगे है छात्रः।
अब इसमें विसर्ग देखिए, योजिता शब्द निर्माण करता। अब ये देखिए इसमें दिया हुआ है ना, विसर्ग बनी हुई, इन्हीं को लगाना केवल वृक्ष के साथ वृक्ष, दर्पण का दर्पण, चंद्र के साथ चंद्र। तो इस तरह से ये हमारा पाठ पूरा होता है। थोड़ा ये पहला पाठ है और इसमें बहुत सारी शब्द निर्माण के साथ एक वचन, द्विवचन, स्त्रीलिंग, पुल्लिंग और नपुंसकलिंग तीनों लिंगों का बहुत ही अच्छे से सम्मेलन दिखाया गया है कि कैसे कैसे इसको आपस में अंतर करना है, कैसे इसको लिखना है। तो इसमें बच्चों को पता होना चाहिए कि हिंदी में लिंग, स्त्रीलिंग और पुल्लिंग, संस्कृत में तीन प्रकार के लिंग, स्त्रीलिंग, पुल्लिंग और नपुंसकलिंग। वैसे ही हिंदी में वचन एक वचन, द्विवचन, नहीं, हिंदी में एक वचन और बहुवचन और संस्कृत में एक वचन, द्विवचन और बहुवचन। तो इस तरह से बच्चों को हिंदी संस्कृत में अलग अलग भेद करते हुए इसको समझाएंगे तो पाठ अति रोचक होगा। यदि जानकारी अच्छी तो please like, subscribe. Thank you.